दोस्तों नमस्कार। इन्फोर्समेंट ऑफिसर और APFC vacancy की जो हमने बात कुछ दिन पहले की थी, आज यूपीएससी ने अपने website पे उसका जो नोटिफिकेशन था जारी कर दिया है। इस नोटिफिकेशन से जो भी संदेह था लोगों को, जो भी अनुमान लगाया जा रहा था, सारा पर्दा उठ गया है। अब एग्ज़ाम कैसे होगा, सिलेबस क्या होगा और सारे पैटर्न यहाँ पे बता दिया गया है। तो उसमें जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट आपके लिए है मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ, क्योंकि आपके लिए ज़रूरी है। कैसे एग्ज़ाम होगा, कब एग्ज़ाम हो सकता है, एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होगा, सारे चीज़ों पे हम थोड़ा बहुत बात करेंगे। और इस लिंक इस नोटिफिकेशन को हम टेलीग्राम ग्रुप में डाल देंगे, आपको मन करे तो पढ़ भी सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम थोड़ा सा स्टार्ट करते हैं। पहले तो आप जान लीजिए कि दो तरीके का वैकेंसी आया है, एक आया है इन्फोर्समेंट ऑफिसर का, एक आया है APFC का। ठीक है, इसमें 418 पोस्ट है, टोटल पोस्ट है। इसमें कैटेगरी वाइज अलग अलग यहाँ पे बांटा गया है। अगर हम इसकी बात करें इन्फोर्समेंट ऑफिसर का, तो इसमें जो है ये लेवल एट का जॉब है और इसमें एज है तीस साल। इसमें क्वालिफिकेशन मांगा गया है, आप बीए होना चाहिए, बीकॉम होना चाहिए, बीटेक होना चाहिए, बी होना चाहिए, आप जो भी हो आपके पास सिर्फ ग्रेजुएशन का डिग्री होना चाहिए, आप इसमें फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हैं। ठीक है, अब दूसरा इसका वैकेंसी है वो है assistant provident fund commissioner APFC का। इसमें 159 वैकेंसी है, इसमें थोड़ा वैकेंसी कम है। अगर हम इसकी बात करें तो बहुत अच्छी पोस्ट है ये। अगर दोनों की बात करें तो दोनों में APFC बहुत अच्छा पोस्ट है। ये लेवल टेन का जॉब है, इसमें थर्टी फाइव ईयर है। हम जो एज बता रहे हैं, हम जनरल की बात बता रहे हैं कि असिस्ट पहला वाला में तीस साल एज था, दूसरा वाला में आप देख रहे हैं यहाँ पे पैंतीस साल एज है। ये जनरल का एज है। बाकी आपका जो भी कैटेगरी है उसमें तीन साल या पाँच साल आपको रिलैक्सेशन मिलता है, हम उसको आगे देख लेंगे। ठीक है, देखिए अब आज से फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है पच्चीस फरवरी से। ठीक है, पच्चीस फरवरी से फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है, तो आप लोग फॉर्म भर लीजिए, जितना जल्दी भर लेंगे ज़्यादा बढ़िया होगा। सत्रह तक इसका लास्ट डेट है, तो लास्ट डेट का इंतज़ार मत करिए। अंतिम जो एक दो दिन होता है उसमें सर्वर हमेशा डाउन चलता है। कोई भी परीक्षा हो, या बीपीएससी का फॉर्म भरें या यूपीएससी का भरें, तो लास्ट का वेट मत करिए, परीक्षा जल्दी भर लीजिए। दूसरा ये भी बात है कि लास्ट में आप भरिएगा तो आपका चॉइस वाला सेंटर नहीं मिल पाएगा। यहाँ पे चॉइस वाला सेंटर यूपीएससी ऑप्शन देता है भरने को, तो लास्ट के टाइम में आपको ये फैसिलिटी नहीं मिल पाता है क्योंकि वो बुक हो चुका होता है। दूसरी बात है कि हाँ देखिए, जैसे एज की हम बात कर रहे थे कि फाइव ईयर रिलैक्सेशन होता है एस सी एस टी में और थ्री ईयर होता है ओबीसी में। हम तीस और पैंतीस साल जो बताए थे वो जनरल कैटेगरी का बताए थे, तो आप जिस कैटेगरी में है अपना अनुमान लगा लीजिएगा। ठीक है, अब चलिए यहाँ पे एक पॉइंट लिखा है आपको प्रोबेशन टू ईयर। देखिए घबराने की बात नहीं है, ये प्रोबेशन हर एग्जाम में होता है, यहाँ भी हो है, तो इससे कोई घबराने की बात नहीं है। हर सरकारी नौकरी में या प्राइवेट नौकरी में आप देखेंगे तो प्रोबेशन पीरियड कुछ होता है। देखिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आ, एक वीडियो बना था एग्जाम से रिलेटेड, रोहित जी बनाए थे, तो उसमें बताए थे कि एग्ज़ाम अलग अलग हो सकता है और इसमें भी यहाँ लिखा है कि both the recruitment test will be held separately. तो इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि एग्ज़ाम अलग अलग होगा और इस नोटिफिकेशन में हम देखेंगे तो दोनों अलग अलग एग्ज़ाम होने का सिलेबस भी बताया गया है। ठीक है, देखिए पहला जो एग्ज़ाम होगा आपका इन्फोर्समेंट ऑफिसर वाला, उसका सिलेबस बताया गया है। पहले तो स्कीम बताया गया है कि दो घंटे का परीक्षा होगा, दो घंटे का परीक्षा होगा, आ, सारे बराबर नंबर के वेटेज के प्रश्न होंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन होगा उसमें, ऑब्जेक्टिव में यूपीएससी मल्टीपल चॉइस भी पूछता है, वो भी यहाँ पे पूछा जा सकता है। ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा, ये तो होता ही है। सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है कि वन थर्ड इसमें निगेटिव कटेगा। यूपीएससी का सारा परीक्षा में वन थर्ड निगेटिव होता है, तो अगर दो नंबर का कोई क्वेश्चन है तो उसमें जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स नंबर आपका निगेटिव में कट जाएगा। ठीक है, अब तो बीपीएससी में भी आ गया है निगेटिव, तो घबराने की बात नहीं है, लेकिन थोड़ा यहाँ पे ज़्यादा है। बीपीएससी में आप देखेंगे कि वन फोर्थ होता है, क्योंकि वहाँ पे ऑप्शन पाँच है, यहाँ पे ऑप्शन चार होगा आपको। यहाँ पे डी और ई में नहीं खेला कराया जाएगा आपसे, चार ऑप्शन होगा और वहाँ पे वन थर्ड आपका निगेटिव होगा। दो नंबर का ये क्वेश्चन होता है। चलिए अब सिलेबस देख लीजिए। सिलेबस जनरल इंग्लिश है। हमने उस दिन आपको सिलेबस को तोड़ तोड़ के बताया था प्रीवियस ईयर के आधार पे कि दस नंबर का इंग्लिश होगा, बाकी अकाउंट्स वगैरह जो भी होगा उसी को यहाँ पे बताया गया है। जनरल इंग्लिश आपका होगा, फ्रीडम स्ट्रगल हिस्ट्री का मॉडर्न इंडिया का पार्ट हो गया, current events and development issue हो गया, इंडियन पॉलिटी एंड इकोनॉमी हो गया, अकाउंटिंग और इंडस्ट्रियल रिलेशन, यह जो दो पॉइंट है यही आपका सिलेबस में कह सकते हैं नया है और यही की की रोल निभाएगा कि जो इसको पढ़ेगा उसका सिलेक्शन होगा, जो नहीं पढ़ेगा नहीं होगा। आगे देख लेते हैं, जनरल साइंस भी है इसमें, जनरल मेंटल एबिलिटी भी है और सोशल सिक्योरिटी इन इंडिया, ये भी आपको यूपीएससी में आप तैयारी करते हैं तो ये आपको पढ़ना होता है। देखिए यहाँ पे नया आपको एक चीज़ मिलेगा, यही जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल और इंडस्ट्रियल रिलेशन। अब आप बहुत लोग कहेंगे कि यह हमारे लिए नया है, ठीक बात है, सबके लिए नया है, लेकिन आप एक बात देखिए कि जो व्यक्ति यह पढ़ा है, मतलब मानते हैं जो कॉमर्स का स्टूडेंट है, क्या उसके लिए साइंस नया नहीं है? उसके लिए मेंटल एबिलिटी, मैथ और रीजनिंग नया नहीं है? तो इसका सिलेबस ऐसा डिजाइन ही किया गया है कि कोई कैंडिडेट नहीं कह सकता है कि हम इसमें सब पढ़े हैं।
इसमें साइंस भी है, इसमें मैथ्स भी है, इसमें आर्ट्स भी है, इसमें कॉमर्स भी है। चारों सेक्शन को इसमें ऐड कर दिया गया, साथ में इंग्लिश भी है। कोई भी स्टूडेंट अपने पूरे स्टडी के दौरान चारों सब्जेक्ट को नहीं पढ़ता है, एक दो सब्जेक्ट छूटता ही छूटता है। तो ये देखिए, ये जो आप कह रहे हैं कि नया है ना, तो सबके लिए इसमें एक दो टॉपिक नया है। जो कॉमर्स पढ़ा है क्या वो हिस्ट्री नहीं पढ़ रहा है, वो मैथ नहीं पढ़ रहा है, तो आप भी पढ़िए। और अकाउंटिंग वगैरह वाला जो क्वेश्चन होता है वो उतने हाई लेवल का नहीं होता है जितना टफ आपका हिस्ट्री पूछा जाता है, उतना टफ अकाउंटिंग नहीं पूछा जाता है। दिक्कत है कि हिस्ट्री आप पढ़ें तो आपको आसान लगता है, अकाउंटिंग नहीं पढ़ें तो मुश्किल लगता है। अभी तीन चार महीना टाइम है, तीन चार महीना सफिशियंट है कि हम इन दोनों टॉपिक को आराम से कर पाएँ। और इस पर जो वीडियो होगा हम लोग कोशिश करेंगे कि इस पर वीडियो लाएँ और आपको हेल्प करें, ठीक है। तो घबराने की कोई बात नहीं है, आप थोड़ा सा पढ़िए, हो जाएगा। और आपको लेवल टेन का जॉब दे रहा है यूपीएससी, तो क्या आपसे मेहनत नहीं करवाएगा? आपसे आप उम्मीद करते हैं कि जो पढ़े हैं बस जाके बैठ जाइए एग्ज़ाम हो जाए, ऐसा तो होगा नहीं। यूपीएससी का परीक्षा तो थोड़ा सा तो मेहनत करवाएगा आपसे, ठीक है। यूपीएससी के परीक्षा के लिए अब अरबी फारसी भी पढ़ना पड़े तो लोग पढ़ सकता है, तो ये अकाउंटिंग क्या चीज़ है, है ना। तो घबराना नहीं है इसमें। चलिए अब वेटेज की बात मतलब इसमें किया गया है, सिलेक्शन कैसे होगा। तो आपका जो रिटन एग्जाम होगा, रिटन मतलब जो पीटी एग्जाम होगा, उसमें मानते हैं अगर आपका सौ नंबर आ गया, हम एक अनुमान लेकर चल रहे हैं, इतना आएगा नहीं, मतलब आ, आ भी सकता है, जो भी हो, हम अनुमान लेकर चल रहे हैं कि आसान रहे। और आपका इंटरव्यू में मानते हैं कि सौ नंबर आ गया, ठीक है। तो इसका मेरिट ऐसे बनेगा कि पीटी का सेवेंटी फाइव और इसका आ गया ट्वेंटी फाइव, मतलब आपका जो प्राप्तांक होगा, जो प्राप्त आप जो मार्क्स आपका होगा होगा वो सौ नंबर होगा, ठीक है। सेवेंटी फाइव परसेंट होगा आपका पीटी का, ट्वेंटी फाइव परसेंट होगा आपका इंटरव्यू का। यही आपको यहाँ पे बताया गया है, वेटेज यही है। अब दूसरे एग्जाम की हम बात कर रहे थे, दूसरे एग्जाम में जो APFC वाला है ये भी वही होगा, दो घंटे का परीक्षा है आपका, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, इसमें मल्टीपल चॉइस है, ठीक है। इसमें भी मेंस की बात नहीं किया गया है, इसमें भी वन थर्ड पेनल्टी पेनल्टी की बात की गई है, मतलब zero point six six number कटेगा, दो नंबर का एक क्वेश्चन होगा तो zero point six six marks आपका कट जाएगा नेगेटिव होने पे, ठीक है। सिलेबस इसका हम बात करें तो इसका सिलेबस भी जनरल इंग्लिश है, इंडियन कल्चर है। देखिए अब थोड़ा सा अंतर यहाँ पे आपको देखिए, देखिए यहाँ पे Indian culture, heritage, freedom movement and current events लिखा गया है। हमने ऊपर में बताया था आपको, इसमें क्या लिखा गया है, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल।
और यही नीचे में लिखा गया है Indian culture, heritage, freedom movement and current events. यही एक एक शब्द से ना यूपीएससी का सारा चीज़ गेम बदल जाता है। वहाँ पे लिखा है डायरेक्ट इन्फोर्समेंट ऑफिसर वाला जो लेवल एट का जॉब है उसके सिलेबस में हिस्ट्री में लिख रहा है सीधे इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल, मतलब भारत में जो स्वतंत्रता आंदोलन में जो योगदान था उसकी बात किया जा रहा है। वहाँ पे क्वेश्चन थोड़े डायरेक्ट पूछे जाएंगे। यहाँ पे इंडियन कल्चर की बात हो रही है, हेरिटेज की बात हो रही है, मूवमेंट के साथ कल्चर इवेंट्स की बात हो रही है। यहाँ पे सिलेबस को थोड़ा सा समझाया गया है, बताया गया है। मतलब कहने का मतलब यूपीएससी बता रहा है कि भाई साहब ये लेवल टेन का जॉब है तो हम क्वेश्चन में डिफरेंस थोड़ा सा क्रिएट करेंगे, दोनों सेपरेट परीक्षा होगा तो यहाँ पे हम क्वेश्चन कल्चर में जाके पूछेंगे, और कल्चर का सवाल जब पूछा जाता है तो अपने आप में वो टफ हो जाता है। यूपीएससी जब जब भी डायरेक्ट मॉडर्न हिस्ट्री का सवाल पूछती है तो आसान होता है, लेकिन जब उसको कल्चर से रिलेट कर देता है तो क्वेश्चन टफ हो जाता है। ठीक है, बाकी स्टेट्स पीसीएस में देखेंगे आप, वहाँ पे कल्चर का पार्ट बहुत कम होता है, वहाँ पे मॉडर्न हिस्ट्री ज़्यादा पूछा जाता है, और यूपीएससी कल्चर और हेरिटेज वाले टॉपिक को उठाती है तो यहाँ पे आपका मॉडर्न हिस्ट्री का टॉपिक थोड़ा सा वहाँ से बढ़ जाएगा, स्टैंडर्ड उसका बढ़ा देगा। Government governance and constitution of India, ये भी थोड़ा सा देखिए सिलेबस यहाँ पे थोड़ा डिफाइन करके लिखा गया है, मतलब एक्सप्लेन किया गया है, और इसी से थोड़ा सा हम कह सकते हैं कि यहाँ पे सिलेबस का स्टैंडर्ड, क्वेश्चन पूछने का स्टैंडर्ड थोड़ा सा अप हो जाएगा। मतलब स्टेट सर्विस यहाँ पे है, यूपीएससी यहाँ पे है, तो हम कह सकते हैं कि APFC सॉरी इन्फोर्समेंट वाला यहाँ पे होगा, APFC यहाँ पे होगा। इस तरीके का सवाल पूछा जा सकता है। ठीक है, थोड़ा सा अप <clears throat> होगा इसका क्वेश्चन। कंप्यूटर के बारे में थोड़ा सा पूछा जाएगा आपसे, जनरल साइंस वाले टॉपिक में कंप्यूटर भी थोड़ा बहुत पूछा जा सकता है इसमें। एलिमेंट्री मैथमेटिक्स और स्टैटिक्स, जनरल मेंटल एबिलिटी वगैरह और सोशल सिक्योरिटी। देखिए दोनों में अगर हम देखें तो थोड़ा थोड़ा को आ, मतलब अंतर आपको दिखेगा। अंतर यही है कि स्टैंडर्ड क्वेश्चन का यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ जाएगा, लेकिन अकाउंटिंग और audit, industrial relation, labour law, insurance, ये सारे टॉपिक, इंश्योरेंस वाला टॉपिक आपको यहाँ नया मिलेगा, वहाँ पे आपको नहीं था। ठीक है, कुछ टॉपिक आपको यहाँ पे जुड़ जाएगा, क्योंकि यूपीएससी मान के चल रहा है कि हम आपको लेवल टेन का जॉब दे रहे हैं तो थोड़ा सा आपसे मेहनत तो हम करवाएंगे। ठीक है, ये रहा आपका सिलेबस। इसमें भी वेटेज की बात करें तो सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव वेटेज है इसका, सेवेंटी फाइव पीटी में है और जो ट्वेंटी फाइव है वो इंटरव्यू का मार्क्स है। ठीक है, और रहा बात है इस सेंटर का, कहाँ कहाँ आपको सेंटर है, तो बिहार में पटना सेंटर है, आप दे सकते हैं।
बाकी होम डिस्ट्रिक्ट देने का जिनको आदत है परीक्षा, उनको पटना आना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि यूपीएससी होम डिस्ट्रिक्ट में सेंटर आपको नहीं दे सकता है, राजधानी में सेंटर देगा, पटना आना पड़ेगा। दूसरी बात है कि आप जो भी दिल्ली के हैं वो फॉर्म को जल्दी भर लेंगे। कारण यह है कि दिल्ली में स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा है और सेंटर उस रेशियो में देखा जाए तो कम है। और 10 दिन 15 दिन के बाद आप देखेंगे यूपीएससी का जो भी एग्ज़ाम होता है, और अगर अगर आप फॉर्म भरेंगे 10-15 दिन के बाद तो दिल्ली सेंटर बुक हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट है तो सब लोग दिल्ली ही अपना सेंटर देता है, तो दिल्ली वाला सेंटर बुक हो जाता है। फिर आपको गाज़ियाबाद, नोएडा, मेरठ, आगरा यही सब सेंटर मिलेगा। तो ऑप्शन जब आपके पास दिल्ली है तो पहले फॉर्म भर लीजिए, पहले ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है। बिहार में भी अगर आप हैं तो पटना एक ही सेंटर है, तो कोशिश करेंगे जल्दी भर लें, क्या पता कहीं बाद में भी बुक हो जाए तो फिर आपको लखनऊ मिलेगा सेंटर, है ना। तो यही सब कुछ बातें बतानी थी। बाकी तो नोटिफिकेशन में जो लिखा हुआ है कि अब भारत के नागरिक होना चाहिए वगैरह वगैरह, वो तो सबको ही है, ठीक है। तो इसमें कुछ नया है नहीं है, हम टेलीग्राम ग्रुप में डाल देंगे, अभी इसको पढ़ लेंगे। कहने का मतलब यही था कि दोनों का अलग अलग परीक्षा होगा, सेपरेट परीक्षा होगा और दोनों का सिलेबस समझा दिया गया है, तो आप उसी हिसाब से लगिए। और रही बात तैयारी की, तो इसके रिगार्डिंग जो वीडियो होगा हम लोग लेके आएंगे। जो नया टॉपिक अकाउंट्स वगैरह, इंश्योरेंस वगैरह का टॉपिक आपको लग रहा है कि नया है, उसके लिए हम वीडियो लाएंगे, कोशिश कर रहे हैं हम लोग। तो आप निश्चिंत होके फॉर्म भरिए, परीक्षा दीजिए और ख़ासकर एन सी ई आर टी वगैरह को लेके पढ़ना स्टार्ट करिए। घटना चक्र और लूसेंट पे आप एकदम रिलाई मत करिए, वो सबसे आप परीक्षा में क्वेश्चन नहीं आएगा। हाँ, घटना चक्र को आप एक तरीके से यूज़ कर सकते हैं, उसको प्रैक्टिस बुक बनाइए। मतलब आप एन सी ई आर टी वगैरह पढ़ लेते हैं, आपकी एक समझ बन जाती है सब्जेक्ट पे, तो उससे आप घटना चक्र उठाइए और प्रैक्टिस करिए कि हाँ एक क्वेश्चन हम लगा रहे हैं, जैसे आप टेस्ट देते हैं उस तरीके से घटना चक्र को यूज़ करिए। घटना चक्र को मेन बुक कभी मत बनाइए, हम पहले वीडियो में आपको बता रहे हैं, मेन बुक आपका एन सी ई आर टी है, घटना चक्र आ, मतलब आ, प्रैक्टिस बुक है और लूसेंट वगैरह बकवास बुक है, है ना। तो यही सब आप पैटर्न पे चलिए, पढ़ाई करिए, बिल्कुल होगा और सफल होइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.